आपका वेलकम है और आज के सेमीकंडेक्टर के क्लास में हम लोग सब्सक्राइब करेंगे P.N. जंशन के बादे में है drift current के बारे में और last में हम लोग देखेंगे के potential barrier क्या होता है इसी लिए आप देख सकते हैं कि यहां पर five figure बना हुआ है और यह five जो topic है यह सब को हम लोग step by step करकर के समझने की कोशिश करेंगे तो आएए देखते हैं तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि पी एंग जंक्शन क्या होता है तो पी एंग जंक्शन को समझने के लिए हम लोग सबसे पहले एक pure semiconductor लेते हैं pure semiconductor को intrinsic semiconductor भी कह जाता है, तो यह pure semiconductor है, यहост加 सिलकन का चर्मीनियम का बना हुआ है घर चलिक आप समय बना हुआ है और यह पूरा सिलकन का चंद्ध अब कर देखे एंग साइधर और दूसरा साइधर तो जब pure semiconductor के एक side को trivalent impurities से add कर दिया जाता है एक side में trivalent impurities को डाल दिया जाता है और दूसरे side में अगर pentvalent impurities को डाल दिया जाता है तो क्या होगा तो देखें अगर trivalent impurities को डाला जाता है जैसे के aluminium, gallium, indium इसमें से अगर किसी चीज़ को यहाँ पर डाल देते हैं तो यह पहले था pure semiconductor लेकिन अगर इसके इस side में अगर trivalent impurities को डालते हैं तो यह वाला side हो जाएगा इसका P type हो जाएगा यानि कि यह वाला आधा side बन जागा P type और अगर इस आधे वाले side में अगर pentvalent impurities को डाल दिया जाएगा तो यह वाला side बन जाएगा N type बन जाएगा टो प्हेले क्यों कर दा इस सिट में हम लोगों ने स्टोंपी कर दिया है किस आटम से ट्राइवएलेटम सेacles अैग्मोनिय play कर दिया गया तो इधर का आधा साइड बन जाएगा P-type और अगर इस साइड में अगर डोपिंग कर दिया जाता है पेंटावालट इंप्योटी से जैसे के फॉस्पोरस, आलसेनिक, एंटीमणी तो अगर फॉस्पोरस से इसको डोप कर दिया गया फॉस्पोरस को अगर इधर मिला दिया ग आधा हो जाएगा P-type और आधा हो जाएगा N-type हो जाएगा और बीच में यहां पर यह दोनों का boundary होगा यानि अगर यहां पर एक boundary हम यहां पर इस तरह से अगर डोप करें तो इसके इस साइड में हो जाएगा आपको P-type और इसके इस साइड हो जाएगा N-type हो जाएगा त तो यहां पर अगर एक boundary को ड्राव करते हैं दोनों के बीच में एक boundary करते हैं यह देखिए है लाइन ड्राव हो गया यह बॉंडरी हो गया अब इसके इधर इधर Trivalent Imputees को Added किया गया है, तो Trivalent Imputees को जब Add किया जाता है, तो P-Type का Formation होगा, लैनि कि इधर अब यह pure semiconductor क्या भरेंगा है, इसका यह जो Half Portion हो जाएगा आपको P-Type, और इसका इधर Half Portion हो जाएगा, इन Type हो जाएगा, इधर trivalet imputees को add कर दिया गया और इधर add कर दिया गया है पिंटा वैलेट imputees को add कर दिया गया है अब यह सीधा हो गया हो पिंटा वैलेट imputees को add कर दिया गया तो trivalet imputees को add करने से इधर p side हो गया करने से यह ओधा इसका साइंट है वह हो गया आपको आक यह बॉंटरी बलane के बीच में पेडाटरीं यह बॉंटरी चंड़ने पर संप्री मेरे के अग्रेड के बीस आकर दीर सेमी कंडर्टर पिडसेंटैंद लूट्री कि वहान जाता है पि एंचन इस bestow इधर है P-type और इधर है M-type है, इधर मिला दिया गया है Tri-Valent Imputries को और इधर मिला दिया गया है Penta-Valent Imputries को और this is the Bondry, this is the Context surface, और इस surface को हम लोग या यह इस Bondry को हम लोग कहेंगे P-N Junction कहाजाएगा, इसे यहां पर क्या कहने हैं हम लोग, पी-N Junction इसे कहा जाता है, इसे जैगा यहां पर देके दिकाते हैं इसे कर जाएगा या यह पिर सेमी कंडॉक्टर है यह बना हुआ कोई या फिर जर्मेरियम का बना हुवा कोई material है और इस की इसके इस साइड में एन्ट कर दिया गया है तो ये वला साइड बन जाएगा और यह वाला साइब बन जाएगा अन टाइब और बीच में तो इस इस स्ट गॉंटरी है यह बान्री को इस शिचुर्वेशन में इस बार्णरी को खा के Allra P N जुंट्चन इस दाश्तर इस बार्णरी बेन अन म्हनीत टीक चाऊद गई यह इंट बार्णरी स gece but is is doped if the if one side of the pure semiconductor is doped with the trivaliative duties and the other side is doped with the peta-valiative duties then the bonding between them is called PN junction उस bond को हम लो कहा है ने PN junction के आप देखिए आप क्या होता है जब आप इधर trivaliative duties को अड़ की जेगा तो इधर P-type में और P-type में हम लोग ने पढ़ा था कि P-type सेमी कंड़क्टर में holes are the majority carrier and electrons are the minority carrier यहनी यह साइब में number of holes number of free electrons से ज़्यादा होगा P-type में number of holes number of free electrons से ज़्यादा होता है और N-type में number of electrons free electrons number of holes से क्या होता है ज़्यादा होता है यहनी इधर N-type में होगा और होल्स क्यों होगा माइनूर्टी कर्यों होगा यानि इस तरफ होल्स बहुत ज्यादा होगा तो होल्स अगर ज्यादा होगा तो यहां पर होल्स दिखाएंगे इस तरह से यह वो गया और भी दिखा देंगे इस तरह से या इदर क्या होगा होसा बहुत सारा पोस हो गला है कुछ फिरी अलेक्टॉन भी होगा उस जाधा होगा अब जाधा होने कर देंगे सारा होल सी होगा ऐसा नहीं है होल्स वीक काई जाffches होगा इसलिए कुछ फ्री इल् wool अंपर क्या करेंगे डिखा देंगे इन इन डिखान में त्सट्पर एलएक्टोन्स ज्यादा होगा मट्रटोट के यहां पर हमगा क्या करेंगे एलेक्ट्टोन्स को दिखाएंगे इस तब इलेक्ट्रोंस दिखाएंगे और भी दिखा देने को कुछ होल्स भी होगा अब इलेक्ट्रोंस ज्यादा होगा यह कहा जारा है सब इलेक्ट्रोंस होगा सबस्क्रीं बाड़न में अधरोट्रोंस होगा और सकता है कि खिति अधर जब किसी पूर सेमीकिंड़क्टर के एक साइट को ट्राइवालिट इंप्यूटि से और इसके दूसरे साइट को पेंड़ाइट इंपूटि से डोप्ड कर दिया जाता है तो इन दोनों के बीच के बॉंटरी को कहा जाता है पी इन जंक्शन और trivalent imputives के add करने से इसका ये side बन जाता है P-type semiconductor और ये बन जाता है N-type semiconductor और इन दोनों के पीछ का जो boundary होता है उसे विलो कहते है P-n junction तो P-n junction समझ गया क्या होगा अब सेकेंड में हम लोगों समझता है इन डिफ्लूजन क्या होता है तो देखिए जैसे ही P-n junction का formation होता है ये डोपिंग कर दिया इधर ट्राइब इधर पेंटावलेट इधर नमबर ओफ और इलेक्टोन्स जादा है इधर नमबर ओफ जादा है जैसे ही फॉर्मेशन होता है P-n junction का तो इसके बाद क्या होता है कि इधर इलेक्टोन्स बहुत जादा है और इधर होल्स बहुत जादा यानि इधर विकेंसी बहुत जादा है खाली जगा बहुत जादा है और यहां पर जो होता है तो होल्स के बारे में हम लोगों ने पढ़ाता कि होल्स क्या होता है ये पोजिटिव ली चार्स चाइब करता है और होता है नेगेटिक चार्ज पार्ट की तो यह क्या करता है इसको ए玩 communism persons एक्ट्रेक्ट करता है तो एलिक्ट्न यहां से यहां डेक्ट्इवर यहांसे मॉफ करके यहां पहुंच जाता है और यह जो वेकंसी इए होई है उसको फिल अबप कर दो कि इस मोवमिंट को यहां कि हैंगे हम लोग कि पहुँंगी यहां Tut तो यह तो फिल अप हो जाएगा समझें तो यह खतम हो गया तो इस movement को कहा जाता है इस movement को कहाता है diffusion इसे कहा जाता है diffusion इसी कौन दूसरे वर्ड में कहेंगे one word में कहेंगे diffusion यानि इधर होस ज्यादा है number of holes ज्यादा है इस side में number of electrons बहुत ज्यादा है तो यहाँ पर कॉन्सरेशन और यह ज्यादा है इस को कहा जाता है concentration gradient डी गैएन्ट और इसके कंदरन क्या होगा कि ये whole जो positively charge पार्ट की की तरह भी है करता है ये electrons को attract करेगा electrons यहां से इस तरफ आएगा और holes को क्या करने लेगा fill up करने लेगा फ़रने लेगा यानि कि इस movement को कहा जाता है diffusion इसे कहते हैं हम लोग diffusion यानि इसको हम लोग यहां पर देखते हैं याने यहां जाता है ये तो गएपी है नम बीच मेलेगा इधर एलेक्टोन्स क्या होगा जड़ा होगा और होल्स भी होगा लेकिन कम होगा इधर होल्स बहुत ज़ादा होगा लेकिन एलेक्टोन्स भी होगा कुछ वह दिखा है यह क्या है अब देखें डू टू कॉंसेंटरेशन डिफरेंस इदर एलेक्ट्रोन सादा है इदर एलेक्ट्रोन क्या करेगा इदर से मूफ करके यह जो विकेंसी है खाली जला है यह जो होल है उसको फिलप करना शुरू करेगा यह इसको क्या करेगा फिलप करना शुरू करेगा कब इस तरो मुफ करना शुरूर करेगा और मुफ करके क्या करेगा यह वोल को फिल आप करना शुरूर जिसके काम见ने जूक ही इसे हमदों कहते है डिफ्यूज और electron की इस movement के कारण, electrons की इस diffusion की कारण एक very small current develop होगा और उस small current को कहा जाएगा diffusion current, electron move कर रहा है, यारी electron पर charge होटा है, charge move कर रहा है और जैसी charge का movement होगा, flow of charge is called electric, rate of flow of charge is called electric current तो यहाँ पर electron का movement हो रहा है, यहाँ चार्ज का movement हो रहा है जिसके कारण एक current develop होगा और उस current को यहाँ पर घार राता है diffusion current, और diffusion current का direction की ज़र होगा, तो diffusion current का हमेशा direction electron की movement की direction की opposite होता है, electric current का direction हमेशा क्या दिया रहता है एलेक्टोन के वोर्मेंट के डार्येक्शन की अपोसेच किरा जा रहा है तो इदार पूफ कर रहा है तो Diffusion कर रहा है? यह होगा आपका Diffusion current इसे कहा जाएगा Diffusion current तो Diffusion current का डार्येक्शन कि दर होता है? पी साइट से एन साइट की तरफ होता है पी साइट से किदर होता है एन साइट की तरफ होता है यारी इदर क्या है पी साइट है यहाप लिए रहते है यह आपको पी टाइट है और यह क्या है एन तो डिफ्यूजन करेंट कि दर होगा तो Diffusion Current इधर से इधर हो लोगा यह होगा Diffusion Current तो Diffusion Current का दाविशन from the P side from P side to N side यही P side से N side के तरफ होदा Diffusion Current इसको यादतना अब्जिक्टिम इसको कोशन पूसा आता है तो Diffusion का दाविशन P से P side से किदा होता है N side किदा होता है तो यह होगा Diffusion Second हम लोगा कम्प्लीट होगा अब है Depletion Reason किसे कहते हैं तो देखिए Depletion Reason को समझने के लिए यह तो होगा P Injunction इधर है हमारा इधर Electrons जादा है इस तरफ इलेक्ट्रोन जादा है इधर जादा है तो जैसे ही Electron का Diffusion होगा है यह जो Electrons है तो यह Electrons यानि N type में नमबर ओफ इलेक्ट्रोन जादा होता है क्यों जादा होता है? क्योंकि इसमें लोग पेंटा वाले इंप्रिट्रोन को एड़ करते हैं यानि कि जैसे Phosphorus को एड़ किया गया है इस Phosphorus में 5 वालेंस एलेक्ट्रोन होगा तो यह एक वालेंस एलेक्ट्रोन यहां दूसरा यहां तीसरा यहां और चौतरा यहां होगा यह यहां पर bond बनाएगा सिल्कन से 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 और यही जो एलेक्टोन है इसके कारणी N-type में N-type में number of holes क्या होता है ज्यादा हो जाता है जैसे पेंटा में प्यूटिस को एड़ करेंगे एक एलेक्टोन ज्यादा हो जाए तो यह एलेक्टोन यहां पर आपको दीख रहा है यह सब यह सारा कौन सा एलेक्टोन है है ए फॉस्पोरस का फॉस्पोरस का फॉस्पोरस कर देखे चलते हैं तो फॉस्पोरस का फिट एलेक्टोन है और इधर की यह धर मिला गया एल्मोनियम को मिलाते हैं एक हेल्मुझियम कर एक सिल्कन के साथ सा सबनाएक और यहाँ पर सिल्कन के साहरे लेकिन इसका जो यहाँ पर िछह था शुरी सिली रह जाएते धेर वाधुन ब्रिदा शॉनल नियां में go już को यहां पर दिखाई दे रहा है यहां जैसी petty gonna owners को Catch आड़ एक एक फोल और वह अंपर अब यह यहां पर खारीज जगह है इस तरब और यह यहां पर यह अवाल एक्ट्र मार on Europ fer œव और और ऐलमोनियम का यह जो 4th overlap bond वो वेकंसी खाली है और यह यहां पर खोल है तो जैसे ही जैसी एप्य एंट जेशन का formation होता है, electron का diffusion होता है, electron यह देखता है कि यहां पर खाली जगा है, तो यह electron यहां से यहां चलाएगा, diffuse कर जाएगा, यह फोस्पोरास से निकल गया है वोस्पोरस एलेक्टोन कितना था शुदुरू में डोन इसका था 15 एलेक्टोन था और प्रोडोन की बात करें तो प्रोडोन भी था 15 प्रोडोन यानि जोना यानि फिटीं प्रोडोन था निकल गया यानि कि जब भी किसी night suburbs निकल जाएगा तो उस पर एक positive चार्ज आजएगा एक electron निकल गया नमबर ऑफ इलेक्टोन और बोफ उन बेडि़ जाएगा जीडो तो उसके 300 में से तो वोब सुर गया एक टोन निकल जा इनधिन डाया और 50 प्रोटोन बचाई जिसके कारण 15 में से 14 को घठाएंगे, तो यहां पर हमारा प्लस 1 आदाएगा, प्लस 1 चार्च, समझे, यहां फिर कोई भी फॉस्फोरस है, और इसमें से क्या करेंगे, एक एलेक्टोन को बाहर निकाल दिया जाएगा, तो एक एलेक्ट्टोन को बाहर निकार देगे तो यह क्या बनाएगा P-plus बनाएगा P-plus बनाएगा Phosphorus आयन मन जाता है तो एक एलेक्ट्ट्ट्टोन के कारण Phosphorus पर positive चार्ज आ जाएगा यानि इस तरब एलेक्टोन जैसे यहां से आप डिफ्यूस करेगा तो यहां पर फॉस्पोरस पर पोजेटीव चार्ज आ जाएगा और एक इलेक्टोन इसमें एड़ हो रहा है यानि एल्मुनियम का थाटीन एलेक्टोन और थाटीन प्रोटोन अब एक एलेक्टोन और गया जिसके कारण यहां पर क्या जाएगा माइनस चार्ज आ जाएगा अल्मुनियम पर माइनस चार्ज आ जाएगा और फॉस्पोरस पर प्लस चार्ज आ जाएगा क्योंकि 14 एलेक्टोन और 15 प्रोटोन जाद है तो एक प्रोटोन के कारण यहां पर जादा होने कारण एक पोज पोजेटिव चार्ज का फॉर्मेशन होगा पोजेटिव चार्ज डिबलप होना शुरू हो जाएगा और इस तरफ निगेटिव चार्ज डिबलप होना शुरू हो जाएगा यानि इन साइट की तरफ यहां पर पोजेटिव चार्ज का फॉर्मेशन होगा यहां पर positive charge और इधर क्या होगा निगेटिव चार्ज यह एल्मुनियम पर जो निगेटिव चार्ज है वो दिखाया जादा है और यह फॉस्फोरस पर से जो एक एलेक्टोन चला गया तो यह फॉस्फोरस का positive charge यहां पर दिखा रहा है जिसके कारण क्या होगा इस diffusion की कारण जैसी diffuse करेगा कि इधर positive charge और इधर negative charge डिवलप हो जाएगा जिसके कारण यहां पर charge का एक space बनेगा चार्ज का एक reason बनेगा यानि यह जो चार्ज का एक reason बनेगा positive charge और negative charge का जो एक reason बना यहां से यहां तक इस reason को कहा जाएगा depletion reason यानि कि depletion क्यों क्यों ठाब हो घृष्थ खाली जगा तो खाली जगा जिए टाइलेक्टेृन जैसे diffuse कर गया तो एकी इस और फाली यानि एलेक्टोन भी आ से एलेक्टोन खाली हो गया होल भी खाली हो गया जिसके कान यहां पर का जो रीजन होगा उसे हम भी कहें दिपलीशन रीजन यानि खाली च्छेतर है और इस डिफूजन के करण इधर पोजेटिव चार्ज डिपलप होगा और इधर निगेटिव चार्ज डिपलप होगा पी साइड की तरब और यह जो रीजन है यहां से यहां तरका इस रीजन को कहा जाएगा डिपलीशन रीजन इसे हम लोग खेंगे डिपलीशन रीजन को यह समय में आगया होगा आपकर यह हमारा कॉप्लीट होगा डिपलीशन रेत रीजन क्या हूद है तो तुछ दूब संस्था और स्वेसर लिए कॉदल म्हाल खेंब टौला तो यहां से पूक्ता से यहां riots और नगोल म्हेटिजोण हो जाएं जाएगा घाल कम में आखइने कarta फोट्स ऐसे यहां को होटम शित्यों जानिक्था क्यों आई já mau electron or hole a positive charge developed towards the n side and negative charge developed towards the b side due to this positive and negative charge, this reason is called depletion reason. यह तो positive charge और negative charge का जो reason है, इस reason को कहा जाएगा डिप्लीशन रिजन इसे हम लोग कहते हैं डिप्लीशन रिजन यह हमारे कप्लीट हो गया इसके बाद मिलों को सदी करना है इसे हम रोलिच लेते हैं यह जो रिजन है वो क्या कहाएगा यह है कि दिप्लीशन रिजन या फिर इसे ही कहते हैं डिप्लीशन लेयर दिखाते हैं इसे इधर यह दिखा देंगे अभी कुछ बचा हुआ यह तो डिफ्लीश है यह सब बचा हुगा है भी कुछ एलेक्टोंस निखाएंगे इधर नंबर उफ एलेक्टोंस क्या होगा ज्यादा होगा कुछ फोस भी होगा कि अब हम लोगों को नेश्त पढ़ना है तरह क्या होथा अब देखिए जैसे ही एल शाइड की तरफ पॉसेटिफ चार्ज और पी की तरफ negative charge का formation होगा या इदर positive charge नगीटिक इसका formation होगा तो यहां पर electric field यह जो positive चांज है और negative charge है तो चार के काण field generate होगा उस field को हम लोग कहेंगे electric field और उस field का direction यानि electric field is a factor quantity इसमें magnitude पे होगा direction होगा इसका direction की तरफ होता है तो positive पोजेटिव से नीगेटिव की तरफ होता है तो पोजेटिव से नीगेटिव की तरफ होता है इसको यहां पर देखते हैं कि एक अधिन जादा होगा इसे प्रेटिव प्रेटिव की तरफ होगा इसे नंगर फोल्स क्या होगा जादा होगा कुछ एलेंटूंस भी हो डूह कुछ एलेंटूंस दिखा देगा, अब देखें डूटु द पोजेटिव चार्ज यहें और इधर क्या है हम तो पोजेटिव चार्ज और नेगेटिव चार्जु यहांपिर फिल्ड जनेटिए होजाएगा और फिल्ड का डारेक्शन कि इदर होगा, पोजेटिव चार्ज से निगेटिव चार्ज की तरब, यानि ये ये डारेक्शन इदर से इदर होगा, इलेक्टिक फिल्ड का डारेक्शन, इलेक्टिक फिल्ड का में किसे इंडिकेट करते हैं, इसे इंडिकेट करते हैं, चार्ज है का करें दो फिसाइल की तरफ में जरसे लेक्टों है जर्त पोजिटीव चाझने बनेंगा तो कि इस एलेटोन को attract करेगा, यानि इसको ये positive charge इधर कीजेगा, इधर बुलाना चाहेगा, ये positive है, वर electron है ये negative charge है, लेकिन ये इसको oppose करेगा, ये सब क्या है negative charge है, तो ये negative और electron पर भी charge होता है, वो negative तो ये इसको oppose करेगा, लेकिन इन सब के बावजूद कुछ electrons ऐसा होगा जो इसके यानि ये negative charge के oppose करने की बावजूद भी ये क्या होगा यहाँ से cross कर के इदर चना जाएगा इसी तरह से यहाँ प्रेकर pomves है तो ये क्या होगा प्रॉस करके इधर सीधा चला है इस एक्रों के मौफमेट के करएगा अब यह मौवमेट क्यों हो रहा है यह इधर माइनुटी था माइनुटी ये मैजुरी इलेक्रों पर सब कुल देख लिए है यह जो माइनुटी येट्रों है इस minority electron के movement के करण और यह movement क्यों हो रहा है क्योंग इतर positive charge develop हो गया और यह positive charge इस electron को क्या करेगा attract करेगा जिसके करण ये सब negative charge repaid करेगा लेकिन कुछ electron ऐसा होगा कि वो इसके oppose करने के बावजूद भी यहां से move करके इधर चला जाएगा इस movement के कान बी एक current develop होगा और उस current को यहां पर देखाँ जाएगा drift current उस current का नाम होगा drift current drift current develop होता है due to the minority charge carrier minority charge carrier के कान होता है निकि यह सब electron जो है minority electron है और diffusion current जो होता है वो majority electron के कान होता है यह जो community charge केंदे तो यहां पर अभ यह जो electron का movement हो रहा है वो P से inside की दरफ हो और current का direction हमेसा electron के movement की direction के opposite गया जाता है होgang facilitating होगा वो electron क्रीण move नूब करता इधर तो current का डारेक्षण होगा इस तरह यानि कि यहां पर हम लोग करेंट का दारेक्शन इधर से इधर दिखाएंगे और इस current को हम लोग कहा जाएगा drift current इसका नाम क्या है? drift current 一ह नाम क्या है? drift current इसका direction इधर सीदर होगा यहां पर electric field क्या होता है? drift current क्या होता है? when it is by itself होता है drift current inside से P side की तरफ होता है जबकि diffusion current P side से inside की तरफ होता है drift current diffusion current का क्या होता है opposite होता है drift current majority charge current के करण होता है जबकि drift current minority charge current के करण होता है minority electron और hole के movement के करण होता है तो यह हमारे कमिनी ठोके drift current करें इसके तरफ होता है